Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम जिस share के बारे में बात करेंगे देखिए वो है H O V service limited की। और देखा जाए तो ऐसा दो बार हो चुका है कि इसने जो है सिक्सटी सिक्स के लेवल से आपको 92 का लेवल जो है आज दिखाया। और करीब करीब देखा जाए तो 28 का जो है इसका लो है, वहाँ से देखें तो आपको यहाँ वहाँ से ये three more than three time जो है आपको रिटर्न देता हुआ दिखाई दे रहा है। तो क्या इस लेवल पे जो कि आपका अपर सर्किट पर भी दिख रहा है और कल यदि मौका मिलता है तो क्या खरीदारी करनी चाहिए, उस चीज़ को समझेंगे और कहाँ पे आपको खरीदारी करनी चाहिए वो लेवल्स भी हम बताएंगे और क्यों करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करने के पहले मैं चाहूँगा जो लोग नए हैं इस चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। तो दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो क्लियर कट इस share में यदि एक साल का लेवल देखें तो आपको क्या दिखाई देता है कि यहाँ पे आप देखें तो 64 के आसपास एक रेजिस्टेंस होता था, फिर दूसरा रेजिस्टेंस जो है 63 के आसपास आपको देखने को मिला। थर्ड टाइम इसका जो रेजिस्टेंस था इसी 64 के आसपास देखना मिला, लेकिन फिफ्थ टाइम जो है इसने जो क्लोजिंग दी वो 66 के ऊपर दी, जो कि पहला जो उसके पहले जो हाई क्लोजिंग था वो कितना था, वो था 62 रुपीज़ के आसपास, जो कि आपको जून में देखने को मिला था। तो ओबियस है यहाँ पे आपका जो है ब्रेकआउट आपको देखने को मिला 66 के आसपास, क्योंकि यहाँ पर देखें तो ये हाई क्लोजिंग 66 के आसपास होता हुआ नजर आया। और फिर अगले दिन थोड़ा सा रेड कैंडल बना और सपोर्ट कहाँ लिया, जो ये जो है आपका रेजिस्टेंस था इसी के पास। तो अगले दिन फिर इसने संभला और अच्छा इसमें जो है आप मूव देखने को मिला 77 का लेवल। उसके बाद फिर आपको देखने को मिला 91 का लेवल और आज 91, लेकिन यहाँ क्लोजिंग कहाँ हुई थी 83 के आसपास, और दूसरी बार क्लोजिंग कहाँ हुई और नीचे 77 के आसपास। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ पर देखिए 75 का एक अच्छा बेस था और इसके बाद देखिए यहीं से सपोर्ट लेकर 92 पे ये आ चुका है। तो क्या ये share 150 के तरफ जा रहा है और ये जाता है तो और कितना मतलब कितना टाइम ले सकता है या गिरावट इसमें देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा सा चार्ट को और थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं, थोड़ा पाँच साल के चार्ट को देख लेते हैं कि किस तरह का पाँच साल के पहले देखने को मिला था। तो देखिए जिस लेवल पे अभी अभी है तो ऐसा नहीं है कि इसके पहले इसके ऊपर ट्रेड नहीं करता था। इसके पहले देखा जाए तो 2018 में ये दो सौ नौ रुपये पे ट्रेड करता था और इसके पहले भी देखें तो आपको नीचे की गिरावट देखने को मिली और 2020 में देखा जाए तो तेईस रुपये तक आ गया था। और अभी भी रिसेंटली देखा जाए तो ये तीस रुपये के आसपास अट्ठाईस रुपये का लो जो है आपको अप्रैल 2023 में लगाता हुआ नजर आया था। तो देखें तो काफ़ी बड़ा कॉन्सोलिडेशन देखें तो ये जो लेवल था 2019 से अब तक तो एक चार साल का लेवल है। इसके ऊपर जो है आज क्लोजिंग जो दिया है कहीं ना कहीं इस अब तक का एक हाई क्लोजिंग दिया है और ये क्लोज हुआ है 93 पे। तो देखिए इसके पहले जो देखा जाए तो यहाँ पे 50 से लेकर 90 तक का लेवल का हाई लगा चुका था, जो कि 2021 जून में लगाया चुका था। और उसके पहले एक बार जब गिरावट हुई थी तो एक बाउंस बैक देखने को मिला था और बाउंस बैक में इसने जो है 96 के लेवल को टच किया था।
तो ऑब्वियस है कि यदि 92 96 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे एक छोटा सा स्टॉप लॉस 92 या 90 का लगा के, या या मैं कहूँ तो 86 का एक स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढी जा सकती है। और इसका जो देखे तो टारगेट सीधा आपको 118 का, यानी यहाँ से भी देखा जाए तो 15-20 परसेंट ऊपर के अप मूव आपको देखने को मिल सकते हैं और हो सकता है कि ये 200 के लेवल्स भी दिखा दे। अब बात करें उसके पहले कितना लेवल था, तो यदि हम बात करें पाँच साल का चार्ट देखा है जहाँ पे 200 तक 209 का हाई था, लेकिन उसके पहले देखें तो आपको ये हाई यदि 2017 में देखें तो आपको ये शेयर जो है 395 मतलब लगभग देखा जाए तो 400 के आसपास रन कर रही थी। और उसी के बाद से देखा जाए तो लगातार आपको गिरावट देखने को मिली और कोविड के समय तक इसका जो है यहाँ पे ऑल टाइम लो जो कि देखा जाए तो आपको 2008 में भी यहाँ पे लो लगाया था और इसके बाद देखें तो 2013 में भी लो लगा था और ये देखें तो 2020 में। तो यहाँ पे देखें तो आपको ये दिखेगा पाँच छः छः साल पे एक बार इसने अपना लो टच किया है और ये थ्री टाइम्स था और यहीं पर देखें तो फिर से आपको अट्ठाईस रुपये का लो टच करता हुआ नजर आया। तो चार बार इसने जो है लगभग लगभग थर्टी के लेवल को टच किया और कितनी बार उसने यहाँ से उठा है तो कितना रनअप दिया है, तो देखिए जब भी उठा है तो यहाँ पे आपको ये लेवल तो टच करेगा ही करेगा 131 का, ठीक है। क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक संभलता हुआ नजर आया था। इसके पहले देखे तो हाई लगा था एक सौ तिरपन का, ठीक है। ये एक सौ तिरपन का लेवल देखें या मैं कहूँ हाई इसमें देखा जाए तो एक सौ चौहत्तर के आसपास था। फिर यहाँ पे भी देखें तो आपको हाई लगा था कितने पे, 190 के आसपास, ठीक है। अभी देखें तो रिसेंट में यहाँ है, तो अब यहाँ से देखा जाए तो देखिए ये जो लेवल है ना, एक अल्टीमेट 70 का एक अच्छा सपोर्ट आप लेके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म पे आप सोच रहे हैं इसको एक्यूमुलेट करने का, तो 70 का मैक्सिमम टू मैक्सिमम 70 का, और यदि ये थोड़ा सा प्ले आउट होता है तो 133 का इसका प्राइस मिलेगा और यहाँ पे 190 का, यदि 133 निकल जाता है तो 190 का टारगेट आपको इसमें देखने को मिलेगा। और यहाँ से भी निकल गया तो आप 50 परसेंट अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा 160 के आसपास, और फिर बने रहेगा 50 परसेंट जो कि आपका प्रॉफिट होगा, सो पूरा प्रॉफिट होगा। और उस प्रॉफिट को प्रॉफिट में बदलने के लिए यहाँ पे आगे के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इस समय सिनारियो अलग है। और एक समय था यहाँ पर देखा जाए तो 2007 में तेज़ी बहुत तेज़ गिरावट देखने को मिली मंदी के समय, और फिर देखा जाए तो हमेशा एक उठ इसमें गिरावट के बाद अच्छा उठा है, लेकिन उसी के साथ ज़बरदस्त इसमें गिरावट भी देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं ये जो मोमेंटम है जारी रह सकता है और ये शेयर जो है 300 का लेवल जो है देखें दो बार इसने टच किया है मोर देन 300 का, तो 300 का लेवल ऐसा नहीं है, तो ऐस, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कम से कम 150 का लेवल नहीं टच कर सकता, क्योंकि इसी के पास अच्छा है। तो यहाँ से निकलने के बाद 150 का आप लेवल, चूँकि ये लेवल जो था 89 का, इसके ऊपर क्लोजिंग दे दिया है, तो मैं कहूँगा 150 का लेवल आराम से इसमें देखने को मिल जाएगा। और बहुत लकी हुए तो आगे भी यहाँ पर 300-400 तक के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन उसके बाद 190 का टारगेट रखिएगा, उसके ऊपर निकलता है तो ट्रेल कीजिएगा और काफ़ी अच्छा पैसा बन सकता है। अब बात करें फंडामेंटल का, देखिए मार्केट कैप बहुत छोटा है, 116 करोड़ का है। <clears throat> यहाँ पर देखा जाए पी वैल्यूएशन जो है इंडस्ट्री पी से थोड़ा सा ऊपर प्रीमियम पे है और यहाँ पे सबसे अच्छी बात क्या है इस कंपनी में, आपको डेप्ट टू इक्विटी जो है पॉइंट जीरो फाइव मात्र वन पॉइंट टू फोर करोड़ का डेप्थ है। तो यानी डेप्थ के पर्सपेक्टिव से देखें तो यहाँ पे चिंता करने वाली कोई बात नहीं दिखाई देती है। इसके साथ जो अच्छी चीज़ इसमें दिखाई देती है वो है रिटर्न कैपिटल पर देखा जाए तो यहाँ पर 19.5 परसेंट आर ओ सी ई देखने को मिलता है। आर ओ ई देखा, रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो आपको 17.2 परसेंट का, जो कि 15 परसेंट अच्छा मानते हैं, यहाँ पे आपको 17.2 परसेंट दिखाई देता है। महंगा कहाँ है तो पी वैल्यूएशन पर थोड़ा महंगा है ही है ही, बुक वैल्यू पर काफ़ी महंगा है, क्योंकि बुक वैल्यू देखें तो अट्ठारह रुपये आठ पैसे का है, तो 4.94 के मल्टीपल पे अभी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस देखिए दो रुपये का है, तो इसको थोड़ा सा हम मैं देखूंगा क्वार्टरली रिजल्ट में किस तरह के ईपीएस में आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे आरओई में देखें तो काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। फाइव ईयर में जहाँ पे 1.4 परसेंट का इसमें ग्रोथ देखने को मिल रहा था, आरओई में तीन सालों में देखा जाए तो 5.98 परसेंट का इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको दिखाई देता है। जो हम देखें क्वार्टरली रिजल्ट में तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ देखें तो 2013 में जहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन जो है 13 परसेंट का था, तो उसके बाद देखें तो आपको दिसंबर 2021 तक इसमें अच्छा जो है मूव देखने को मिला ऑपरेटिंग मार्जिन में। और अभी देखें तो गिरावट देखने को मिली थी 15.97 तक, उसके बाद 15.13 तक, लेकिन अब ऑपरेटिंग मार्जिन में गिरावट जो है लगता है थम गई है और ये ऑपरेटिंग मार्जिन में सुधार देखने को मिल रहा है सेकेंड क्वार्टर में। और यहीं बात करें तो ईपीएस भी आपका जो फर्स्ट क्वार्टर था उसके मुकाबले आपको यहाँ पे ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। और इसके साथ आपका यहाँ पे देखें तो सबसे अच्छी चीज़ दिखाई देती है सेल्स में, सेल्स में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिला 4.29 करोड़ का, जो कि हाईएस्ट है अभी भी किसी भी क्वार्टर का रिवेन्यू का। तो यहाँ पर सेल्स काफ़ी अच्छा बढ़ा है। और बात करें प्रॉफिट एंड लॉस साल दर साल की तो दो हज़ार ग्यारह में दस दशमलव पाँच चार करोड़ का सेल्स था और अभी भी देखें तो वहीं पे चौदह दशमलव एक करोड़ का आपको देखने को मिलता है। ईपीएस देखें जहाँ पे निगेटिव और तीन रुपये का ईपीएस हुआ करता था 2012 में, तो 2012 का यदि हम लेवल देखें ना तो किस तरह का लेवल था उसको थोड़ा समझने की बात करें तो देखिए 2012 में भी ये शेयर जो है करीब करीब फोर्टी के आसपास, लेकिन यहाँ पे तेरह में काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिला था। तो तेरह में देखें किस तरह का आपको 2013 का देखें डेटा देखने की कोशिश करें तो 2012, 11, 12, 13 का डेटा यहाँ नहीं दिखाई दे रहा, चौदह का देखें तो यहाँ पे देखें तो आपको इम्प्रूवमेंट दिखाई दिया था तीन चार साल और लास्ट सोलह करोड़ गया था, उसके बाद से पंद्रह, उसके बाद से तेरह, दस फिर आ गया, फिर दस पे फिर दस के नीचे भी गया 2021 में, उसके बाद के फिर से दस, बारह और चौदह, यहाँ पे इम्प्रूवमेंट दो तीन साल से देखने को मिल रहा है। अब बात करें यहाँ पे इन्वेस्टर की पोजीशन की तो बात करेंगे यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी अच्छी है फिफ्टी पॉइंट फोर वन का, और बाकी एफ आई और डी आई की होल्डिंग यहाँ पे प्रेजेंटेड नहीं है। तो ये सारी चीज़ों को आप ध्यान में रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमने टारगेट रखे हैं इस टेक्निकल चार्ट पे वो अचीव हो सकता है, क्योंकि चलता है तो बहुत तेज़ चलता है और बहुत अच्छा पैसा बना देता है। तो मोमेंटम बेस पर काम कीजिएगा, बहुत लंबा टिकने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, जब तक आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं होता है तो एक सेवेंटी का स्टॉप लॉस लेके आप इसमें बने रह सकते हैं और इसमें पैसा बनाया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ों को आप अपने क्लाइंट आपने जो <clears throat> आप अपना रिसर्च कीजिए या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके इन्वेस्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye.